उत्तर प्रदेश के शाजहांपुर के विकास खंड वंडा में विजली वालो पर ब्रिश्ट अचार का आरोप लगाया जा रहा है ये आरोप कोई और नहीं बलकि खुद विजली उजर ही लगा रहे है उनका कहना है कि केंदर सरकार की योजनाव से हो रहे है विदूती करण में उससे पैसा मांगा जा रहा था जिसको लेगर भारती किसान यूनियन ने आज चका जाम करना था जब एवियन की टीम पहुची तो विदूत विभाग हरकत में आया और आनन फानन में लाईने भीचाने लगा तो भारती किसान यूनियन का आज चका जाम था जिसे आज टाल दिया गया पूरा मामना विकास खंड वंडा के गाउं अजमत्पुर का है यहाँ पर तीन साल से लोग विजली को लेकर संगश कर रहे थे समाज सेवी संगटनों और एवियन की कोशिशों के बाद आज विदूति करन का काम चुरू कर दिया गया है साइट इंजीनियर का कहना है कि उनकी पोस्टिंग अभी हाल ही में हुई है उससे पहले कौन रिश्वत मांग रहा था इसके बारे में उसे जानकारी नहीं जिला उपास देख शहमंदीब सिंग जी आप बता पाएंगे क्या था आपका पूरा मामला क्यों आप लोग यहां पर चक्काजाम कर रहे हैं तीन साल से ग्राम अजमतपुर में खंबा घारकार छोड़ दिया गया था जी और ठेके दारदारा इन लोगों से 35,000 पर मांगे फट्रीस हजारा थे की आप इस पैसे को हम लोग उसमें सीमन डालें गे भाना करें तो तुम्हारे गाओं का कम चालो होगा तो यहां के नौजवानों ने हमसे कहा हम लोगों ग्यापन दिया आज चक्का जाम करने से पहले ही यहां पर जो स्वैड अपने अंचार्ज थे जहां के जैई ते जो स्वैड अंचार्ज थे वो जहां पर पहुंच गए और इन्होंने जे ट्राली खड़ी है तो इसमें वो समान सटा भी आने वाला हूं यहां पर जा रहता है विपरिया हर्चंद में जो दूसरा मोजा पड़ता है वहां भी लेड रतीव चला है कम वहां विद्धूती करन ऐसी तरीके से और दौकरा तो पैसा उसा भी मांगा जा रहा है किसा अनुस्ट आप ऐसा है विजली विभाका जो यहां पर पता नहीं क्या नाम है उनका तो वह उन्हों से मतलब जबनें 25 रुपे की ती यहां पर कि पचीछार रुपे खर्च जाएगे इसकाम में एक लोगों के से या पूरे लोगों से लोग यहां खड़े हुए थे चार से लोगों से पैसे लांगे जो लोग खाड़े थे मो भरस्टाचार मुक्त परदेश बनाएंगे आखर इसे कैसे हम भरस्टाचार मुक्त पर देश समझेंगी बता पाएंगे तो यह तो बढ़ रहा है जिसमें भरष्टाचार इसे ग्राम विद्दृति करण के नाम से यह जोजना चला जा रही ती राजीव गौन्दी विद् सब्सक्राइब के लिए इससे पहले भी आपको बता बता दूं कि इससे पहले भी कई समाज सेवी संगटनों ने इसके लिए धर्णा प्रदर्शन किया था लेकिन यहां पर विद्दुद भाग और इन लोगों की मिली भागत से इन्हें काफी संगर्श करना पड़ा मैं उनी कि लोगों से जानना चाहूंगा बाइसा अब कौन क्या पद पर हैं सब्सक्राइब कर यहां कि अब हम अब सूचना नहीं मिली थी अब इधर पर तीन-चार्व दिन पहले हमारे पास सूचना आई उसके बाद हमने काम स्टार्ट किया है आप अपना नाम बता सकते हैं साथ सब्सक्राइब के तहत बनाया जाना था जो काफी लेट लीप के बाद कई सगठनों के चक्का आजाम धरना प्रजेशन के बाद आखिर सरकार की नीद खुली है